जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.SCalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। आ, दोस्तों पोस्ट वीक एनालिसिस के एक और नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस हफ्ते बहुत इंटरेस्टिंग मार्केट रहा, अगर हम देखें तो नए ऑल टाइम हाइज भी लगे, बहुत ज़बरदस्त तेज़ी रही, बट उसके बाद मार्केट में एक वीकनेस जो है वो हमें देखने को मिली है। अब ये वीकनेस कब तक जारी रहती है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स अब हमें देखने हैं, मंडे को किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ही। साथ ही में एफ एन ओ डेटा के साथ सेक्टर वाइज एनालिसिस और स्टॉक स्पेसिफिक कुछ अपडेट भी होगी, वो मैं आपके लिए वीकेंड पे लेके आऊँगा ही। पूरे नेक्स्ट वीक का मेरा क्या ओवरव्यू होगा उसके साथ। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़, आज nifty में और banknifty में अपना क्या प्लान था। nifty में अपना क्या प्लान था, अगर nifty फ्लैट ओपन होता है और 17,640 से 650 की रेंज, इस रेंज के ऊपर निकलता है तो हमारा पहला टारगेट क्या होगा? पहला टारगेट होगा 17,690, दूसरा टारगेट होगा 17,740। ठीक है, ये दो हम अपने को टारगेट दिए थे। बट आज जस्ट बिकॉज यूएस मार्केट में लोअर एंड से लगभग 250 से 300 पॉइंट की रिकवरी हुई, उसकी वजह से हमारे मार्केट्स में हुआ गैप अप। अब ये गैप अप जब हुआ उसके बाद मार्केट ने क्या किया, सपोर्ट लिया एक बार दोबारा नीचे आके 690 के पास, ओपनिंग ही 690 के आसपास हुई, 690 के आसपास लो लगा फर्स्ट कैंडल में, और उसके बाद 690 पे सपोर्ट लेके मार्केट 17,800 की तरफ चलता गया। अब ये यहाँ से नीचे क्यों आया? क्या 17,800 पे बहुत बहुत बड़ा कॉल राइटर बैठा था? नहीं, उस वक्त अगर मैं ऑप्शन चेन की बात करूं उस वक्त 17,800 पे बहुत बड़ा कॉल राइटर नहीं बैठा था। कॉल राइटर कहाँ पे बैठा था सबसे बड़ा? वो बैठा था banknifty में। जैसे ही banknifty इस लेवल पे पहुंचा, 38,050, 38,100 की रेंज में पहुंचा, 38,000 का जो कॉल राइटर था आज के दिन बहुत एग्रेसिव लेवल पे कॉल राइटिंग चल रही थी। अगर ये तो अभी भी आपको थोड़ा कम लग रहा होगा, बट सुबह के टाइम अगर आप देखते हैं जो ग्रीन वाला टावर है कॉल राइटिंग का, ये बहुत ऊपर था और पुट राइटिंग के टावर्स उसके सामने बहुत छोटे थे। वो चीज़ दिखा रही थी कि कॉल राइटर बहुत एग्रेसिव है, मतलब जिसने भी कॉल राइट करी है वो जाने नहीं देगा, और अगर उसके ऊपर निकलता तो आज बहुत तगड़ी रैली हमें banknifty में भी देखने को मिलती। बट ओवरऑल वही चीज़ें हैं, लोग अब बोलेंगे कि भाई मैं बोल रहा था crash आएगा, crash आएगा, मार्केट गिरेगा, मार्केट गिरेगा। ये तो मतलब गैम्बल वाली बात हो गई ना, रोज आप अगले 20 दिनों तक रोज आप शॉर्ट करो मार्केट को, उसमें से एक दिन दो दिन आपको मिल जाएगा शॉर्ट में, और बाकी लेवल टू लेवल आपको खेलना है तो आपने आज भी खेला है। 38,050 का अपना इंपॉर्टेंट लेवल था, कल हमने बात करी थी BankNifty के अंदर अगर मैं बात करूँ 38,050 का लेवल था। मैंने आपको बोला था 38,050 के ऊपर अगर कोई भी हमें कैंडल क्लोज मिलती है, 15 मिनट की कैंडल क्लोज या 5 मिनट की दो कैंडल क्लोज मिलती है, तो हमें एक मोमेंटम मिल सकता है। बट वहीं से रिजेक्शन आया और मैंने क्लियरली आपको कल भी बोला था 37,450 और 37,400 बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। यहाँ पे लास्ट टाइम पे रेजिस्टेंस था, तो इसका क्या मतलब है, मार्केट जब भी इन लेवल्स पे आएगा, जो लास्ट रेजिस्टेंस थे उनके ऊपर आएगा, तो मार्केट जो है वो सपोर्ट लेगा। वो अगर बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस थे तो अब वो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह एक्ट करने चाहिए। दूसरी चीज़, nifty में क्या हुआ, nifty में देखिए, एक तो अब बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें आप मान सकते हैं कि भाई आर एस I eighty seven पे था, ये था, बट मैं वो चीज़ें नहीं बोलूँगा। मार्केट ओवर स्ट्रेच था, लगातार all time highs all time highs मार रहा था। एक दिन ये हल्की फुल्की profit booking before the weekend आई है, क्योंकि नेक्स्ट वीक फेड की मीटिंग होने वाली है। अब जितने भी लोग बोल रहे थे कि विदेशी मार्केट का इंडियन मार्केट्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो एक्सपायरी तक चलता है, क्योंकि एक्सपायरी पे आपके पास क्या है, शॉर्ट्स का सहारा है। जब एक्सपायरी ख़त्म हो गई ना, तब आपको वर्ल्ड मार्केट का सपोर्ट चाहिए, और वर्ल्ड मार्केट का आज भी आपके पास कोई सपोर्ट नहीं था। अगर मैं वर्ल्ड मार्केट में इस वक्त जाऊँ, यूएस फ्यूचर्स डाउन है, जो यूरोपियन मार्केट्स हैं लगभग आधा से एक परसेंट तेज़ थे, वो लगभग इस वक्त point two five percent weak चल रहे हैं। तो यूरोप और यूएस मार्केट से कोई सपोर्ट nifty को नहीं आ रहा है। पिछले एक हफ्ते में nifty ने आउट परफॉर्म किया है पूरे वर्ल्ड मार्केट को अगर हम देखें तो, बट वो आउट परफॉर्मेंस इतने ज़्यादा दिनों तक जारी नहीं रह सकती। There has to end to it, ठीक है, उसका एंड होना होता है और आज हमें वो देखने को मिला। अब लेवल टू लेवल जिसने काम किया, देखो मैं बार बार बोलता हूँ, ब्रेकआउट लेवल जो होता है 17,740 अपना ब्रेकआउट लेवल था, वहां से आपने देखा हमें 17,800 तक का एक स्विंग मिला, ठीक है। अब किसी को शॉर्ट करना होगा तो मैं हर बार बोलता हूँ इन लेवल्स को आप अपने चार्ट पे नोट करके रखिए। 17,740 का लेवल, 17,740 का लेवल अगर ब्रेक होता है नीचे की तरफ तो नीचे की साइड का आपको अच्छा ट्रेंड मिलेगा, और वो चीज़ हमें देखने को मिली। 740 टूटा, मार्केट नीचे गया, मार्केट ने 690 तोड़ा, रीटेस्ट हुआ, उसके बाद 650 भी ब्रेक डाउन किया, बट एंड में क्या हुआ, मार्केट ने ना एक रेंज बना ली, नीचे की साइड 600 और ऊपर की साइड 650, और दो से तीन अटेम्प्ट हुए इस रेंज को ब्रीच करने के, मतलब लोगों को लगा ट्रिपल बॉटम बन गया, उसके बाद फिर नीचे आया, फिर दोबारा ऊपर जाने की कोशिश करी, और बिल्कुल इसी पॉइंट पे बजाज फाइनेंस की कुछ रिज़ाइन वगैरह की मैनेजमेंट की तरफ से कुछ खबरें आई। बजाज फाइनेंस में लगभग ढाई सौ तीन सौ रुपये की एकदम से फॉल आया और nifty में एक पैनिक फॉल लगा और वो 536 का लो जो है वो nifty ने मारा है।
banknifty में भाई ये रैली क्यों आई? अगर nifty वीक है तो banknifty को कौन खींच के गया आज? banknifty को जो हम बात कर रहे थे HDFC bank second half में अकेले HDFC bank और कोटक बैंक, इन दोनों बैंक्स ने जो है वो खींच के लेके गए हैं। हमने आपको क्या बोला था HDFC Kotak bank के लिए भी मैंने आप लोगों को क्या बोला था, 1935 तक की जगह है, 1935 ब्रेकआउट होगा तो ये नए ऑल टाइम हाइस की तरफ जाएगा। अभी भी कोटक बैंक अगर दोबारा से 2026 के लेवल को ब्रेक करता है तो 2048 तक जाने की अभी भी इसमें कैपेबिलिटी है। अब मंडे को क्या करना है उसके लिए सबसे पहले ऑप्शन चेन डेटा देख लेते हैं। वर्ल्ड मार्केट का अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊँ, वो तो मैं वीकेंड पे आप लोगों के साथ शेयर करूँगा ही, बट अभी क्या सिनेरियो वर्ल्ड मार्केट में चल रहा है देखिए, हम इस क्रिटिकल सपोर्ट लाइन को टेस्ट कर रहे हैं बार बार। ये क्रिटिकल सपोर्ट अगर टूटता है 34,550 से लेकर 450 जो banknifty में बना हुआ है 37, 450, 550 का, ये अगर ब्रीच होगा यूएस मार्केट में हम एक फॉल देखेंगे जो 34,200 और 33,700 तक का एक फॉल देखने को मिलेगा। तो यहाँ से 1000 पॉइंट भी गिर सकता है अगर मार्केट 550 के नीचे बंद होता है तो। तो अब देखते हैं किस प्रकार से चीज़ें सामने निकल के आती हैं। नैसडैक की बात करें, अभी भी कोई वीकनेस नैसडैक में नहीं है जो डाउ में दिखाई दे रही है। 15,400 के नीचे आएगा तभी वीकनेस होगी। एसएनपी की बात करें, अभी भी थोड़ी सी जगह फॉल की है, जो एक स्ट्रॉन्ग बेस अगर आप बोलें एसएनपी का कहीं पे बनता है तो फोर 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 के आसपास बनता है। बाउंस अगर आना है तो इसे 4481 के लेवल को ब्रेक करना होगा ऊपर की साइड में। तो ये हो गया वर्ल्ड मार्केट का एनालिसिस। अब हम बात कर लेते हैं nifty and banknifty की मंडे को कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स अब बन के सामने आए हैं। देखिए सबसे पहले तो हम डेटा की बात करते हैं। ऑप्शन चेन डेटा में अगर मैं जाता हूँ nifty का, इस वक्त nifty का पुट कॉल रेशियो 0.79 है, जो कि ओवरसोल्ड कैटेगरी में nifty आ चुका है, क्योंकि 17,600 पे दबा के कॉल राइटिंग हुई है, 17,700 पे कॉल राइटिंग है दबा के, सिक्स फिफ्टी पे कॉल राइटिंग है, सेवन फिफ्टी पे कॉल राइटिंग है, सेवनटीन एट हंड्रेड पे दबा के कॉल राइटिंग है। तो हर लेवल पे बहुत भयानक तरीके की कॉल राइटिंग करी गई है। अब सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये जो कॉल राइटिंग करी गई है ये प्रोज ने करी है, एफ I ने करी है या रिटेलर ने करी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो हमें अब कॉशियसली वॉच करनी है कि मार्केट क्या ये सपोर्ट जो बना है 530 का, आज का जो लो है इसको ब्रेक करता है या नहीं करता। 530 से लेकर अब जो सपोर्ट की तरह काम करेगा 510 का लेवल, ठीक है, ये 530 से लेकर 510 का लेवल, इधर तक का अगर आपको कोई भी टिप मिलता है 500 से लेकर 530 का, ये 30 पॉइंट की रेंज है।
इधर तक का अगर आपको कोई भी डिप मिलता है तो वो बाय होना चाहिए। क्यों? क्योंकि पुट कॉल रेशियो बहुत ओवरसोल्ड जा चुका है। मैं ऐसा नहीं कह रहा मार्केट ऊपर खुल के नीचे आ रहा है तब आप बाय करने का सोचो। अगर गैप डाउन हो जाता है साठ सत्तर पॉइंट, आप इस एरिया में देखो वन मिनट चार्ट लगा के, और अगर आपको इन एरियाज पे रिवर्सल मिलता है तो एक बहुत स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ, मतलब 500 के नीचे मार्केट गया, पाँच मिनट की एक कैंडल क्लोज दी अब या पाँच मिनट की दो कैंडल क्लोज दी तो आप लोग निकल जाओगे। ये अपना एक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन के साथ स्टॉप लॉस लगा के एक गैप डाउन पे आपको एक लॉन्ग का चांस लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि पुट कॉल रेशियो बहुत ओवरसोल्ड है, सिंपल लॉजिक है, ठीक है। दूसरी चीज़ nifty में क्या करना है, जब तक 650 के ऊपर हम सस्टेन नहीं करते हमको एक थ्रस्ट जनरेट नहीं होगा। 650 के ऊपर हम निकलेंगे तो हमें एक 690 और 740 के वही इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, और 800 अब एक पिवट लेवल हमारे लिए बन के आ गया है, ठीक है। 800 आप मान के चलिए। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स अब nifty के लिए निकल के आए हैं। मंडे को देखना होगा। अभी देखते हैं यूएस मार्केट किस तरीके से रिएक्ट करता है, उस हिसाब से मैं आपको स्ट्रैटेजी बता दूंगा। मंडे को किस प्रकार से मार्केट ओपन होगा या क्या होगा, सारी सिचुएशन मैं आपको वीकेंड वीडियो में बता दूंगा। banknifty की बात करें, बहुत स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग एंड में मिली है due to HDFC bank and Kotak bank. अभी भी 38,050 से लेकर 38,120 ये एक आप रेंज मान लीजिए। आपको याद है 37,100 के आसपास से एक बार banknifty रिवर्स आया था और उसके बाद एक रेंज में फंस गया था, और बड़ा ब्रेकआउट जब हुआ कल, तब भी 37,050 से लेकर 120 की रेंज थी। आज वो रेंज banknifty के लिए 38,000 के आसपास बन चुकी है। 38,050 से लेकर 120 की रेंज। अगर banknifty इस रेंज को ब्रेकआउट दे नेक्स्ट वीक में या कभी भी ब्रेकआउट दे, तब ये एक नई रैली के लिए तैयार होगा। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी भी 37,700 के आसपास है। अगर मैं ऑप्शन चेन डेटा आप लोगों के सामने banknifty का रखता हूँ, 37,500 पे स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग है, बट हल्का फुल्का सपोर्ट जो बन के आ रहा है, जहां पे बराबरी का मुकाबला है, वो 37,700 का है। तो 37,700 पे कॉल और पुट बराबर के हैं, तो यहाँ पे एक सपोर्ट मिलने की कोशिश होगी। बड़ी वीकनेस banknifty में तभी आएगी जब 37,400 के नीचे जाएगा, तब आप ट्रेंड रिवर्सल मानेगा और पोजिशनल शॉर्ट्स में एंट्री कीजिएगा। वरना हो सकता है रेंज बाउंड रहे, ऊपर आपको रेजिस्टेंस पे बेचना है, नीचे आपको सपोर्ट पे बाय करना है, दोनों साइड का ट्रेड आपको मिलेगा इंट्राडे में। बट पोजिशनल वाइज जब तक 37,400 ना टूटे मार्केट में नीचे, तब तक पोजीशन नहीं बनानी है ऑन द शॉर्टर साइड. 37,400 टूटता है, आराम से पोजिशनल शॉर्ट्स खरीद, शॉर्ट्स बनाइए, पुट्स खरीदिए, फ्यूचर बेचिए, बट जब तक ये नहीं टूटता भाई ज़बरदस्ती शॉर्ट करने की कोशिश ना करें, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।